राधे राधे भारत माता की भारत माता की मैं ब्रदक्षेत्र के सभी देवी देवताओं को स्रद्धा पुर्वक प्रणाम करता हूँ मैं आज आपके पास विशेष रुप से आया हूँ मैं पहले भी आता हूँ आता रहा हूँ जहां जहां पहुंच सकता हूँ पहुंचता हूँ लेकिन पहले जब मैं आता था तो कुछ देने के लिए आता था कुछ लेकर के आता था को योजना लेकर के आता था किसी के उद्गहटन के लिए आता था लेकिन आज मैं आपसे देने के लिए नहीं मांगने के लिए आया हूँ मैं आपसे विक्सीद भारत के लिए आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ आप मुझे बताईए अगर भारत विक्सीद होता है तो आपका भला होगा के नहीं होगा भारत विक्षित होता है तो आपके परिवार का भला होगा कि नहीं होगा भारत विक्षित होगा तो आपके बच्चों का भला होगा कि नहीं होगा और इसलिए भी देश एक जुड़ होकर कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों भारत की बढ़ती हुई शक्ति कुछ ताकतों को पसंद नहीं आती है अब जैसे यहाँ डिफेंस कोरिडोर बन रहा है यह देश की सेना के लिए आत्मन निर्फर के बनने के लिए दुनिया में निर्याद के लिए गातक अस्त्र और सस्त्र बनेंगे लेकिन दुनिया भर में जो हथियारों के दलाल है जो पुरानी सरकारों में गूस दे करके अपना काम करा लेने के एक्सपर्ट हो गए थे और पुरानी सरकारों में बैटे हुए लोगों को भी यह मलाइक खाने को मिलती थी उनको भी मज़ा आता था ऐसे सारे लोग अमोदी जब सस्त्रों को यहां बनाने की बात करता है देश को आत्मनिर्भर बनाने की बात करता है तो बौखला गये हैं बहुत नाराज है वो नहीं चाहते कि भारत की सेना आत्मनिर्भर बने इसलिए वो मोदी के बिरूत एक जुट हो गए है इन ताकतों को रोकेने के लिए देश के उद्वल भविष्चा के लिए फिर एक बार फिर एक बार बीजेपी एंडिये सरकार लाना बहुत आवशक है भाई और बहनों मोदी की गारंटी सबका साथ सबका विकास की है लेकिन सपा कॉंग्रेस के इंडी गड़बंदन के लिए देश से भी पहले उनका वोट बैंक और उनके लिए उनका वोट बैंक खास है हमारा दस साल का ट्रेक रिकॉर्ड हो या फिर भाजपा का संकल्प पत्रा हम जोड दे रहे हैं सेचुरेशन पर कल्यान कारी योजनाओं का लाब सबको मिले पूरा लाब मिले बिना बिचोनियों को मिले बिना रिश्वत को मिले और जो हकदार है उस हकदार को अवश्य मिले ये भाजपा का सेचुरेशन मोडल है क्योंकि जहां सेचुरेशन होता है वहां सभी हकदार को उसका हक मिलता है हमारा सेकुलरिजम भी वही है कि बिना भेदभाव के लिए जो भी योजना जिसके लिए बने बिना धर्म जाती बेदभाव सबको मिलना चाहिए सच्चा सामाजिक न्याई भी यही है जब आप बिना भेदभाव बिना अपने पराए बिना रिश्वत खोरी कि सबका हक पुरा करते हैं तो इससे बड़ा सामाजिक न्याई क्या हो सकता है कि और आपने देखा होगा फ्री राशन हो मुप्त इलाज हो पक्का घर हो टॉयलेट बनाना हो नल से जल देना हो कि यह सारे लाब हर लाभार्थी को मिले बीना बेदभाव को मिले यह मोदी की गारंटी है अच्छा मेरा एक काम करोगे करोगे हैं सब लोग अगर हाथ उपर कर बताओगे तो मैं बताओंगा करोगे हैं पक्का करोगे हैं देखिए मैं दिन रात मेहनत तो करता हूं और यहां उत्तरप्रदेश में मेरी हर योजना को नीचे ले जाने में योगी जी भी रात दिन मेहनत करते हैं उनकी पूरी सरकार मेहनत करती है फिर भी जब आप गाउं में जाएंगे इलाके में जाएंगे सोसाइटी में जाएंगे हो सकता है दो चार दो चार लोग ऐसे मिल जाए जिनको अब तक ये योजना नहीं पहुँची है तो मेरा एक काम करेंगे जिनकी योजना नहीं पहुँची है उनकी सुची बनाना और उनको कहना कि मोदी जिने आगरा में आये थे गारंटी दी है कि जिनका बाकी रह गया है तीसरे टम में उसका भी पुरा हो जाएगा ये बता देंगे और आप देखिए मेरे लिए तो आप सभी मोदी ही है और इसलिए मेरी गारंटी आपके माध्यम से जुरूर पहुचेगी साथियों जम एक के बाद एक गरीब के शसकती करण के हम काम कर रहे हैं गरीब को गरीबी को परास्त कर लेक लिए मजबूत कर रहे हैं एक ऐसा मोडल है जिस मोडल की आज दुनिया के लोग तरचा कर रहे हैं क्योंकि हमने जो रास्ता अपनाया है हमने जो मोडल अपनाया है उससे आज देश में पचीस करोर देशवासी जो गरीबी की जिन्दगी जीते थे वो गरीबी से बहार निकले हैं साथियों मोडी हमारे देश में हमने तुष्टी करण की राजनिती बहुत देखी है तुष्टी करण की राजनिती ने के देश को तुकडे तुकडों में बांट के रख दिया है तुष्टी करण की राजनीति ने सच्चे वर इमान दर्व के हक को डुबोया है और इसलिए अब मोदी तुष्टी करण को समाप्त करके संतुष्टी करण की और आगे बढ़ रहा है हमारा रास्ता तुष्टी करण का नहीं है हमारा रास्ता संतुष्टी करण का है सबका साथ सबका विकात यह मंत्र भी उसी तुष्टी करण का महा मार्ग है लेकिन सपा कॉंग्रेस का इंडी गणबंदन गोर तुष्टी करण में जुटा है 24 के चुनाव में कॉंग्रेस ने जो मैनिफेस्टो जारी किया है उस पर शत्प्रतिशत और ये मैंने पहले ही दिन कहा था आज नहीं कह रहा हूँ कॉंग्रेस के इसमार के मैनिफेस्टो पर सत्प्रतिशत मुस्लिम लिग का थपा लगा हुआ है मुस्लिम लिग की चाप है कॉंग्रेस का पूरा मैनिफेस्टो सरफ वोट बैंक को मजबूत करने के लिए समर्पित है हमारा मैनिफेस्टो देश को मजबूत करने के लिए समर्पित है साथियों आजादी के बात से ही ये स्पस्ट हो गया है कि भारत में धर्म के आधार पर कभी भी आरक्षन नहीं दिया जाएगा ये संविदान सभा में चर्चा करने के बात तै हुआ है संविदान सभा में जो चर्चा हुई थी जिसको बाबा साब आमबेड करने लिखा था बाबा साब आमबेड करकी इच्छा थी यही संविदान की मुल भावना है यही सामाजिक न्याय है कि भारत में धर्म के आधार पर भारत का संविदान आरक्षन की सहमती नहीं देता है लेकिन कॉंग्रेट एक ऐसी पार्टी है जो आए दिन बाबा साहब का अपमान करती है संविदान का अपमान करती है और सामाजिक न्याय की तो दज्जियां उड़ा देती है लीरे लीरे उड़ा देती है इसी कॉंग्रेटें कभी करना टका में कभी आंदर प्रदेश में कभी अपने गोष्णा पत्र में बार बार धर्म के आधार पर आरक्षन की वकालत की देश का संविदान देश की अधालतें कॉंग्रेटे को ऐसा करने से बार बार मना कर चुकी है उनकी हर बात को देश के न्याय पालिका ने ठुकरा दिया है और इसलिए अब कॉंग्रेस ने पिछले दरवाजे से खेल खेलना शुरू किया है SC, ST, OBC के आँख में धूल जोग करके पाप करने के रास्ते बनाने का काम किया है अब कॉंग्रेस ने ठान लिया है कि वो धर्म के आधार पर रिजर्वेशन लाक कर रहेगी और इसके लिए कॉंग्रेस ने तरीका निकाला है, जो OBC का कोटा है 27% का जो OBC का कोटा है, क्योंकि मैं भी उस समाज चाहता हूं, इसलिए मुझे उसकी पूरी बराबर जानकारी है यह जो 27% आरक्षन का कोटा है, अब उन्होंने तै किया है कि उस मैंसे कुछ चोरी कर लिया जाए 27% मैंसे चोरी कर लिया जाए छिन लिया जाए, चुपचाप छिन लिया जाए और धर्म के आधार पर आरक्षन दे दिया जाए, क्या आपको यह मंजूर है यह आप सहन कर सकते हैं, यह आप स्विकार कर सकते हैं देखिए करनाटका ने क्या किया, करनाटका ने वहां की इस कॉंग्रेस की सरकार ने रातो रात, करनाटका में जितनी भी मुस्लिम जातिया है चोटी, मोटी, धनी, पड़ीली की सब सभी जातियों को रातो रात, एक कागज पे थपा मार कर उनको OBC बना दिया, रातो रात, और उनको कह दिया, कि जो 27 परसंट है न, अब आप उसके मालिक हो, जाओ लूट लो OBC के हक पर डाका डाला है, ये डाका है कि नहीं है, ये डाका है कि नहीं है, जरा पुरी ताकत से बताईए भई, ये डाका है कि नहीं है, जरा इजर जे माता है बहने बताईए, ये डाका है कि नहीं है, कॉंग्रेस का इवरादा यूपी में भी यही खेल खेलने का है यही कारणामा दोराना है देश में जहां जहां मोकाम मिले यह पिछले दिर्वाजे से चोरी छिपी से OBC का हक लूट लेना, SC का हक लूट लेना, ST का लूट लेना और उनको दे देना और इसमें उसे समाजवादी पार्टी का फुरा साथ मिल रहा है, आप याद कीजिए, 2012 में उत्तर प्रदेश विदान सभा चुनाव से ठीक पहले कॉंग्रेस की केंद्र सरकार ने तब भी ऐसी ही कोशिश की थी, इन्होंने OBC के आरक्षन का एक हिस्सा धर्म के आधार पर माइनॉरिटी को देने का फैसला किया था लेकिन तब ये अपने इरादों में सफल नहीं हुए, यूपी के लोगों को और विशेश कर OBC समुदाई को कॉंग्रेस और सपा का ये खतरना खेल, कॉंग्रेस और सपा का ये खतरना खेल ये मेरे OBC भाईयों बेहनों को समझना पड़ेगा। दलीतों को, वंचीतों को, पीछडों को ये सपा कॉंग्रेस का खेल समझना पड़ेगा। यहां यूपी में हमारे कुर्बे, मौर्या, कुश्वाहा, यादव, जाट, गुजर, राजबर, तेली, पाल, ऐसी अनेक OBC जातियों हैं। उनका हक है, भारत के सम्विधान के अनुसार हक है, तो इन से स्थिनकर समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस अपने चहेते वोट बैंक को देना चाहते हैं। समाजवादी पार्टी अपने वोट बैंक की खातिर यादवों पिछडों से ही सबसे बड़ा विश्वास गात कर रही है। तुष्टी करन में डूबी समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस दोनों की एक ही प्रकार की सोच है। और यहां उत्तर्पदेश में जो दो लड़कों में दोस्ती है ना इसका भी आधार यह तुष्टी करन की राजनिती ही है। दोनों मिलकर भाशन में तो ओबी सी ओबी सी करते हैं और पिछले दरवाजे से ओबी सी का हग छिनकर अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए देना चाहते हैं। आप मुझे बताईए क्या आप जरा मैं आप सबसे सुनना चाहता हूं क्या आप कॉंग्रेश सपा को यह पाप करने देंगे यह बेइमानी करने देंगे यह आपके अधिकार को लूटने देंगे बाई और बैनों योगी जी के मुख्य मंत्री बनने से पहले यहाँ इंडी गड़ बंदन वालों का नारा क्या होता था आप भूल गए होंगे क्योंकि योगी जी के राज में ऐसा होता नहीं है इसलिए आप भूल गए हो मैं जरह याद कराना चाहता हूं उस समय नारा क्या था जो जमिन सरकारी है जो जमिन सरकारी है वो जमिन हमारी है ठाक नहीं था ऐसा नारा ऐसा नारा लगता था और लखनव में जो बैटी जिन सरकार बोट बैंक वाली जरकार उनका अशिरवाद रहता था ये योगी जी की सरकार आई तो ऐसे लोगों को सही जग पर पहुँचाया लेकिन साथियों अब कॉंगरेस और इंडी गड़ बंदन वालों का नया प्लान सामने आया है और ये नया प्लान क्या है ये याद रखेंगे आप लोग गर गर पहुँचाएंगे नया प्लान जरा इधर से आवाज आए पहुँचाएंगे पीस्टे से आवाज आए पहुँचाएंगे जो दूर दूर है वो भी जरा बताएं पहुचाएंगे इनका जो नया प्लान है याद रखना कॉंग्रेस की लूट कॉंग्रेस की लूट जिन्दकी के साथ भी जिन्दकी के बाद भी अब बोलेंगे आप लोग कॉंग्रेस की लूट जिन्दगी के जिन्दगी के और कॉंग्रेस की लूट जिन्दगी के बाद भी जिन्दगी के कॉंग्रेस के लोग कहते हैं बार बार कह रहे हैं और बड़े खुश मिजाज हो करके कह रहे हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा तीर मार लिया वो कहते हैं अब आपकी सबकी संपत्ति की जाच होगी एक्सरे कॉंग्रेस के साजादे की एक्सरे मशीन अब बेहनों बेटियों की अलमारियों में पहुँचेगी साजादे की एक्सरे मशीन लोकर में पहुँचेगी अरे किसी करीब माने कुछ अपनी बेटी के लिए बचा करके रख करके जवार बाजरे के डिब्बे में रखा है न तो उनकी एक्सरे महां भी पहुँचेगी इन्होंने मंगल सुत्र दबा के रखा है तो वहां भी इनकी एक्सरे पहुँचेगी और थोड़ा बहुत जहर गहना जो रखा होगा यह सपा कॉंग्रेस की सरकार आई तो उस पर डाकार डालेगी कब जा करेगी यह उन्होंने गोस्रा की है यह मैं नहीं कह रहा हूं उनके बड़े-बड़े दिग्रच कह रहे हैं खुद साजादे कह रहे हैं क्या आप हमारी माताय बेहने जड़ा मुझे बताइए आपके पास जो स्त्री धन है आपके पास जो मंगल सुत्र है क्या यह आप किसी को लेने देंगे किसी सरकार को लेने देंगे देश की कोई माता बेहना लेने देगी अरे सर कटवा देगी लेकिन वो कभी नहीं देगी यह इनको मालूम नहीं है साथियों आप से आपकी संपत्ती चीनने की कॉंग्रेस और इंडी गड़ बंदन की योजना सिर्फ इतने पर नहीं रुकती है अब कॉंग्रेस सपा वाले इंडी गड़ बंदन का कहना है कि वो आपकी विरासत पर भी लूट करेंगे आपकी विरासत का मतलब है दादा दादी ने जो मेहनत करके बचा के बेटे को दिया है आपके पिता ने मेहनत करके कुछ बचा करके आपके लिए रखा है जिस दिन वो नहीं रहेंगे तो फिर इंडी गड़ बंदन कॉंगरिस गड़ बंदन ने गोश्रा की है कि वो आपके परिवार के लोगों को मिलने से पहले 55 परसंट आदे से जादा सरकार उस पर कबजा कर लेगी बाकी बचा वो आपके नसीब में आएगा बताईए आपके माता पिता की मेहनत को आप लूटने देंगे क्या यानि आज जो संपती आप आने वाली पीडियों के लिए जोड रहे हैं आपके बाद उस पर भी ये लोग आदे से जादा टैक्स लगा करके लूटना चाहते हैं अब मैं समझाता हूँ मान लिजिए आपने अपने बच्चों के लिए चार कमरे का घर बनाया है तो आपके बाद सिर्फ दो कमरे आपके संतान को मिलेंगे दो कमरे कॉंग्रेस सपा की जो सरकार बनेगी वो सरफकार उसको हड़प कर लेगी मान लिजिए आपके पाद दस भीगा खेत है तो पाँच भीगा ही आपके बच्चों को मिलेगा बाकी कॉंग्रेस सपा की जो सरकार है वो हड़प कर लेगी आप अपनी संपत्ति क्या कॉंग्रेस सपा के ब्रस्ट पंजे के हाथ में जाने देंगे जरा पूरी ताकते बनाईए मुद्दा बड़ा घंबीर बनता जा रहा है जाने देंगे आपको गुशा आ रहा है और नहीं आ रहा है साथ क्यों S.C.S.T.O.B.C. के हग पर डाका डालने और बेहनों के मंगल सुत्र पर नजर डालने से पहले जरा इंडी गड़ बनने वालों ये दिवार पर लखा हुआ पड़लो और कान खोल कर सुन लो जब तक मोदी जिन्दा है ऐसा कोई भी पाप करने से पहले आपको मोदी से निपटना पड़ेगा हमारा संकल्प है जो प्रस्टाचारी है उनकी जाच होगी जुनों ने गरीबों को लूटा है वो लूट का पैसा गरीबों को वापस मिलेगा यह जो प्रस्टाचारी है इनके पास जो लूट का पैसा है निकल रहा है जो बंगले गाड़िया जपत हो रही हैं यह जनता को कैसे लोटाया जाए इस पर मोदी तेजी से काम कर रहा है रास्ता खोज रहा है यह माता और बेहनों की बचत्पन नजर गड़ाए हुए हैं लेकिन मोदी माता और बेहनों को संपत्ति का हगदार बनाने में मैं आपका चौकिदार बनके खड़ा हूँ बीते दस वर्सों में मोदी ने चार करोड पक्के घर बनाए हैं इन में से तीन करोड चे अधिक पक्के घर माता और बेहनों के नाम मिले हैं ये मेरी माता और बेहनों की ताकत है मोदी ने बेहनों के जनदन बेंक खाते खुलवाए ताकि सरकारी लाप का सीधा पैसा गर की माता बेहन के खाते में जाए और अब मोदी की गारंटी है कि तीन करोड बेहनों को आंकड़ा याद रखिये तीन करोड बेहनों को लखपती दीदी बनाया जाएगा आज देश का युवा आत्म विश्वात से भरा हुआ है आशावान है सामर्थवान है कर्तुत्वान है और मुझे मेरे देश के युवाओं पर नाज है मैं दुनिया में जाता हूँ ना तो मैं मुझे लोग पूते हैं बोदी जी इतने बड़े-बड़े काम, इतने बड़े-बड़े सपने, मैंने काए सपनों की ताकत मुझे मेरे देश के नवजवानों से मिलती है, उनके सामर्थ से मिलती है। आज देश में नए-नए अवसर बन रहे हैं, नए-नए सेक्टर खुल रहे हैं, युवाओं की हर आकांच्छा का ध्यान हमारी सरकार रख रही है। युवाओं की सहायता के लिए मुद्रा लोन है, स्कील इंडिया मिशन है, स्टेंड़ इंडिया मिशन है, हमारी नोकरियों में गेर जरूरी इंटर्यू खत्म कर दिये। हमने स्थानिय भासाओं में परिक्षाओं का प्रावधान किया, हमने सरकारी व्यवत्ताओं को फेसलेस बना दिया। साथियों, दूसरी तरफ कॉंग्रेस है, जिसने आजादी के बाद से ही भाई बती जावात को बढ़ाया, युवाओं की छमता को बरबाद किया, अभी इसका ताजा प्रमान मिला है, आप ज़रा सुनिये और लोगों को बताईए, ताज आज आपने अख़बारों में भी पड़ाओगा, ताजा प्रमान मिला है, हमारे पडोस में, राजस्थान में, वहाँ कॉंग्रेस की सरकार थी, कॉंग्रेस के अपने लोगों ने, कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री के करीबी ने, कल एक बड़ा चौकाने वाला खुलासा किया है, और सार्वजनी गुरूप से किया है, और अभी तक कॉंग्रे के मुँपर ताले लगे हुए है, वो कह रहे हैं, कि पेपर लिख, याने नव जवानों के भविश्य के साथ इतना बड़ा खिलवार, वो कहते हैं, कि राजस्तान में जो पेपर लिख हुआ, वो पेपर लिख में गहलोत सरकार, कॉंग्रेस के गहलोत की सरकार, खूद शामिल थी, और कोई और नहीं कह रहा है, जो कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री के कारयले में काम करने वाले सज्जनते, वो खेह रहे हैं, आप बताईए मेरे नवजवानों, इससे बड़ा पाप, इससे बड़ा धोखा, मेरे देश के युवाओं के साथ नहीं हो सकता है, यानि राजस्तान में आप कॉंग्रेस का ही पेपर लीग हो गया है, यहीं कॉंग्रेस की सच्चाई है, इसलिए देश के युवाओं को, हमारे फर्स टाइम बॉटर्स को, कॉंग्रेस से बहुत सतर्क रहना है, बाई और बेनों, भाजपा सरकार की पहचान ही, अच्छी सडके आदुनिक रेल लाइन, मेट्रो सुविदाएं, कोवीड में वैक्चिन की व्यवस्ता, अच्छी करोर लोगों को मुफ्त राशन, सत्तर साल से उपर के लोगों के लिए आउश्वान कार्ड, हम आगरा फते पूर्शिक्री सहीत, इस पूरे ख्षेत्रों को, पूरी दुनिया के निवेशक और परियटकों के लिए आकर्शक बनाने में जूटे, आप याद रखेगा, यह जो आयोध्या में प्रभू राम मंदिर के दर्शन के लिए आ रहा है न, लाखों लोग आ रहे हैं, काशी में जो कोरिडोर बनाएं, लाखों लोग आ रहे हैं, आप मान के चलिए, वो निकलते हैं आयोध्या आने के लिए, वो निकलते हैं काशी क के लिए आने के लिए लेकिन वो जुरूर आगरा करके जाते हैं और इसलिए यहां का तुरिजम तो बढ़ने भी बढ़ने वाला है आपको तो एक आद में दो दो लड़ू है आप याद रखेगा आपका वोट S.P.C. बगेल जी और राजकुमार चाहर जी को तो मिलेगा ही लेकिन जब आप वोट उनको देगे न तो उनको तो मिलेगा ही लेकिन यह वोट मोदी को भी मिलेगा तो आप मोदी को वोट देंगे पक्का देंगे और इसले साथ मही को कुछ समाए अपने इस सेवक के लिए जुरुन निकालदा कितनी ही गर्मी क्यों नहों, कितनी ही शादिया क्यों नहों, कितने ही नीजी काम क्यों नहों लेकिन जब मैं इतनी महनत करता हूँ, दिन रात महनत करता हूँ तो मतदान के दिन मेरा आपसे कुछ समय मागने का हक बनता है का नहीं बनता है मैं इतना तो मांग सकता हूँ कर नहीं मांग सकता हूँ मैं देश वाज़ों से इतना तो मांग सकता हूँ न कि आप देश के लिए एक दो घंटे निकालिए गर्मी हो तो भी निकलिए मतदान किजिए मतदान कराएंगे अच्छा मेरा एक और काम करेंगे गर-गर जाएंगे गर-गर जाकर के कहना मोदी जी आये थे आप सब को रादे रादे कहा है पहुँचा देंगे राम राम मेरा मेरा राम राम पहुँचा देंगे बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल